कैथलिक लिस्या की मसीही तलीम क्या है जानेंगे इनको और भी करीब से हमारा खास करिकरम कैटिकिस्म आउप्दा कैथलिक चर्च में जैए शुकी आवस्थी प्रार्थना गिरिये प्रभजी असी तेरी अराथने तेरी विडियाई तेरी महिमा कर दे हां प्रभजी तेरी रोशनी तों बेगार आसी कुछ भी नहीं समझ पाएंगे कुछ भी नहीं बता पाएंगे इसी करके प्यारे प्रफु आपने रोशनी नाल मेंनो आते सुनन वाले सब लोगान पर पूर कर तैकि असी जो कुछ भी प्रभुजी तो साड़े ते प्रगड कीता है इसनो सही तरीक दनाल समझे आते ओद मताबिक साड़े अपनी जिन्दिगी नो तेरे मरजिद मताबिक आगे ले चलिए असी ये मंग दे हम आपने प्रभु एश्मसिदराही असी ये वेख रहे सांग कि किस तरीक दनाल परमेश्वर ने जो साड़े ते प्रगड कीता है ओ रिजुलान दे राही साड़े तक पहुंचाया गया है असी हुना इतना समय बाद दोजार साल बाद जेडियां गल्ला परमेश्वर ने प्रगड कीता संद पत्रस कहनगे जेडियां गल्ला आसी वेख रहे संद यूहना भी कहनगे जेडियां गल्ला आसी वेख रहे सुनियां आनभव कीता है ओ ही गल्ला आसी तो आड़े सामने रख दे हां ते कलीसिया दे जरिये जो कच भी रजूल लोगा ने वेखिया सुनिया ते अनभव कीता वो सब लोकान दे फाइदा दिलेई लिखती रूब दे विच साड़े तक पहुंचाया गया है अधे कलीसिया दी दिहास दे नाल नाल जो रिवायता है ये भी साड़ी मदद करदा है जो लिखती रूब दे विच जो साड़े को आया है इसनू समच्छन दे लेई ये साड़ी मदद करदा है क्योंकि दोजार साल पहला जो लिखिया गया है उनान समच्छन दे लेई जिरूर सानू देखना चाईदा है कि उस समयतों लेके हर साड़ी दे विच जेड़े लोगी इनाचिजान मानदा सी ओ किस तरीके दनाल उननू समच्छा किस तरीके दनाल ओदे जो डेवलपमेंट है वादा होया है ये किस तरीके दनाल होया है ये सब समच्छना है ति इसी करके कलीसिया दे विच इस ची नाचिजानू सही तरीके दनाल सी समच्छ सकते हैं कलीसिया दे बाहर जो कले वजनवल देखदा है वह सारी गला उननू समच्छना मुश्किल हो जानदे हैं क्योंकि वह समेदिया गला ते हुनदिया गला दे विच बहुत तंदर है तो इस करके सानू ये सोच रखना बहुत जरूरी है कलीसिया दे नाल चलना ये बहुत इटालिया दे विच या लतीनी विच है कहेगा कि संदीरेकुम एक कलीसिया मतलण कलीसिया दे नाल चलना थे खलीज किस तरह कलीजिया आला सी इसनों समझ पाएंगे जो साड़े ते परगड़ कीता गया है इसी उननों दिस्या कई सिंबल यानी क्रीड इमान दी जो रिजूलान दी जो कल्मा इनान दे जरीये सानू दिता गया है ते इसी उस दे राही इसी याद कर दे हैं संखेब रूब दे विच जो बारा जो कल्मा है जो सिंडन्स है इस ते राही असी ये सारे जो विश्वास है असी इसनों समझ पाएंगे याद कर सकते हैं ते अजसी उस देशों शुरुवात है तो रूब दे कल्मा दे विच सब्तों पहला जो दस्या जन्दा हुई है मैं खुदा उते इमान रखता हूँ तो दो नाइसीनों कॉंस्टानिनों पॉलितन जो काउंसल दे राही जो तयार कीता गया है विश्वास दी जो संकेब है ते रसुलान दे राही बबतिसमेदली तयार कीता जो विश्वास दी जो सिंबल है ये दोना आनों मिलाके सानों देखना चेदा है तो रसुलान दे कलमे विच असी यही कहने देगा मैं एक खुदा उते इमारक देगा अंग्रेजी विच ए बोलेगा I believe in God the Father Almighty मैं खुदा उते इमारक देगा जो पिता है खुदा बाप है तो सब्तों पहले असी जो विच्वास रख देगा आईलान कर देगा साड़ा विच्वास यह है कि खुदा है परमेशर है जेकर परमेशर नहीं है तो फिर साड़ा जिन्दगी दा मकसद उदेश इस्दी भाविक इना सब देवेज बहुत अंदर हो जाने है जेकर खुदा है तो ओ खुदा कौन है किस तरीके दना सी नहीं समझ देहा ते साड़े अते खुदा आदनाल की संबंद है अते इस संबंद विच्चे साड़ी की जमवाईरी है इना कर लानो सोचना समझना बहुत जुरूई है जेकर खुदा साड़े निगरानी करदा है तो साड़े अपने भी जमवाईरी है कि खुदा जो सानो दस्दा है उस दे मताबिक चलेगा तो फिर जेड़े मकसदनाल परमिश्वर ने खुदा ने इनसानों बनाया है उस मकसद तक परहुं चना ते इसी करके सबते हम पहला थे आखर देविच परमिश्वर ये कह का में आलफा आते उमेगां में आदी आते आंद या प्रगाश्टी पोती देविच ओई कि असी खुदा तो लेके तूर दे हम खुदा है खुदा है ना मतलब इस दिवारे में असी सोचेगा तो पंजाबी दे विच जो खुदा या उर्दू दे विच खुदा शब्द है हिंदी दे विच उसनो शायद परमेश्वर करके ट्रांसेट किता जावेगा खुदा जो अपने आप विच है अंग्रीज विच ऐसी कहेगा अन्क्रियेटट एक्सिस्टेंस यानि किसी ने भी उसनों बनाया नहीं है वो अपने आप विच रहन वाला है जेकर कोई होर उन बनाया है तो फिर वो खुदा नहीं हो सकता है तो जो अपने आप विच है जिस विच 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 स्वारे चीजा निकल दा है अते जिस विच ही सब कुछ अखर दे विच पहुंच दा है सब शुर्वात भी उस दे विच होंदा है सब चीज दा अंद भी उस दे कौली पहुंच दा है ओ दे विच कार अजी हां तो साड़ी जो शुर्वात है उस तो होया है तो साड़ी आंद भी उस विच पहुंच दा है ये दे विच कार आवेगा इनसान दी जो मन मर्जी दनाल परमेश्वर दी जोजनानो इनकार कीता या उलंखना कीता अते इसी तरां फिर सारे जो योजना प्रफुने जो बनाया सी ओ सारे पल्ट गे तो पल्टन दे कारण फिर दुबारा सुर्व नवी योजना बनाना है तो इस नवी योजना दे विच फिर मुक्ती दा ये जो इतिहास है ये चलदा है जिदे विच समेदी पूर्ती होंटे मनुख दा पुत्तर बनके परमेश और आप जो खुदा दा दूसरा शक्ष है वो मनुख बनके इस अंसार दिविच आउंदा है कि दुबारा इंसान नू अपने मन्जिल दे विच पहुंचावे क्योंकि गिरे होई इंसान अपने आप उदे कोल पहुंच नहीं सकता है तो खुदा उत्ते में विश्वास रखदा हम इसनों असी ठीक तरीके दे नाल समझना है कि बाद विच ही कहा जड़ा बाप बेटा ते रूपाख है एक खुदा उते में विश्वास रखदा हम पर वो एक खुदा बाप बेटा ते रूपाख है मतलब तिन शक्ष हैं पर वो एक दा विच रहन वाला एक ही सबस्टेंस या एक ही सभाव है उस खुदा दा तो ये इसी इतना समझना बहुत जरूरी है वो ही सब कुछ दा आरंभ है सब ओदे कोलों ही शुरू है अते ओ किसी तो शुरू नहीं होया ओ अपने आप विच रहन वाला अपने आप विच पूरण अपने आप विच पूरण बना अतलब किसी चीज दी कमी ओदे विच नहीं है कोई चीज उसनों संभूरन नहीं बना सकते क्योंगी अल्री पहला ही वो संभूरन है अपने आप वीचो आनंद माना हुंदा है अते उस दे आनंद कोई बढा नी सकता है कोई कटा नी सकता है उस दे नाल कोई जोड नहीं सकता है तो परमेश्वर अपने आप विच इसी तरह पूरन होन देना थे उस दी अपनी आनंद उस दी अपनी खुशी दे विच ही उस दी प्रगटावा दे रूब दे विच ही सारी स्रिष्टी जो होया है परमेश्वर दे अपने डिली खुशी दे कारण ही स्रिष्ठी दे विच सारियां छी चाहने आते इंसान नोपी पर खुदा ने अपने शुरूबते जो बनाया है जो पाक तसलिष खुदा है, त्रियेग खुदा है, ट्रिनिटी जो है, उस ट्रिनिटी दी, उसे सुभाव, उसे चहरा, इनसान बनना चाहिए दा है, इसी के लिए ही बनाया सी, पर पाव उसने गवाई लिया, ते इस करके संसार भर देवीची इनसान सारे अलग-अलग-अल वाला है फिलाने जादी तो विलाने गौतर देविचे उन जम्या है इस तरीक दनाल इनसान अपने आपनो अलग अलग वखरा वखरा कीता है ते उनानो इखटे एगदाई देविचे ले आऊना इना मुश्किल हो गया है पावे मनुखदा पुतर आगया है स्वर्गतों उतर के आया इनसान नू दुबारा जोडन लई परमेश्वर्दे उसे सोफाब देविचे बनाऊं दे ले उसने कम पूरा कीता पर फिर भी इनसान उसे दे ले तेयार नहीं है मन ख़दा जो मन है वो टीड होया है वो अपने आपनो थोड़ा सकत बनाऊंदा है परमेश्वर्द सुनन दिले उत्यान नहीं है चूटियां गलां सुनके ओदे मगर तूर दे रिंदाए पर सच्छाई जो खुदा है उन्नों सुनना इनसान दिले बहुत मुश्किल है असी विश्वास दे विच रुजलान दे कलमे विच या क्रीड दे विच जिदों असी कहें देखा मैं खुदा उते इमान रखता है साड़े जिन्दगी इस विश्वास दे अथारिद है जेकर ये जो चीज नहीं है तो फिर साड़े जिन्दगी दा मकसद देख सब ख़तम हो जादे फिर असी क्यों प्रार्थना करना जेदों सानों कोई मुश्किल है तो केदे कुलों से मांग तो फिर जो हर कोई माइटी स्राइटी इसी तरह इंदी जिन्दगी होना शुरू हो जेगा जेकर कोई भी साड़े ख्याल नहीं रखता है किसी दे कुल असी ये हिसाब किताब देना जरूरत नहीं है तो फिर सारे अपने मन मर्जी करेगा फिर उते जो मॉरालिटी है सही ग जनुखदी जीवन दी ससाइटी दे विची इनसान जो रहेंदा है ये बेई से फंडमेंडल है मतलब ये नहीं है तो फिर समाज दा या सोशल लाइफ जड़ी है समाज की जिन्दगी है ये फिर पल्ट हो जानते है तो विश्वास रखना बहुत जिरूरी है I believe in God ये बहु सारे जो जो प्रगटावा है प्रमेश्वरदी एदे विच्छ एक ही एस चोटे लफ़स दे विच्छ संपूरन है असे पिछे वेक्या है कि इमान रखनदा मतलब ये कि मैं अपने आपनों ओदे सामने पूरी तराम सौंब दे हम I surrender myself मैं उसनों स्विकार कर दे हा कि ओ मेरा सुरजाखार है उसने में नो बनाया है अथे ओदे कोल में पूर्च ना है ओदे सामने मेरा जिंदगी दा हिसाब में रखना है तो जब मैं खुदा उते इमार रखदा है मेरे जिंदगी बदल जाने है फिर मैं लड़ाई जगड़ा, कतल, बुरिया कमान दे मगर नहीं जावेगा क्योंगी मेरा पिता खुदा है अते ओ मेरा निगरानी करदा है मैं खुदा उते इमार रखदा है ये साड़े लगी एक सुरख्या का वजबी है जिदो शेतान इनसान दे उते हमला करदा है जेकर वो कहेगा मैं खुदा उते इमार रखदा है शेतान दे ताकत उते खदम हो जाते है इनसान नो पकड़न लगी शेतान इसी करके कोशिश करदा है कि इस चीज नो खदम करण लगी मतलब विश्वास नो खदम करण लगी कोशिश करदा है तो जेकर इनसान विश्वास नहीं करेगा खुदा है या नहीं है किसको पदा है इनसान नहीं पदा है तो फिर राज शेतान दा हो गया है मतलब तुसी खुला गेम खेरना बोलता है जंगल दे विच्य गेम खेरना मतलब उते शिकार लई जाना है जो आ गया उनुन denो आ जाना है तो जेकर खुदा साड़े उपर या साड़े नाल नहीं है या आजा आसे खुदानो अपने नाल रखता नहीं है इसा मतलब खुला कोई भी साड़ेते हमला कर सकता है कोई भी सानू आके मार सकता है कोई पुछन वाला नहीं इसी तरह असी भी अपने जिंदगी जो मर्जी होवे इसी तरह जीवेगा पर सच्छाई यही है संद पहलों से साफ दसेगा कि खुदा है यह सारी जो स्रिष्टी है यह अपने आप दे विचे नहीं आया है अपने आप विचे रहन वाला है खुदा वाकि सारे खुदा दी मर्जी दे मताबिक होया है उस दी मर्जी होया तो सब अस्तित्व में आया नहीं है तो कुछ नहीं है तो उस दी मर्जी यही सी समझ है उसने जो शक्ती है ताकत है यह सब प्रगट होन अते प्रगट होन दे इना सब चिजानों समचन वाले भी कुछ होन तिसी करके जो सुरिष्टी दे बारे आज़ी सोचांगे दे बारे थोड़ा होर सोचांगे पर इतना सानों जरूर यह समचना चाहीदा है साड़ी जिन्दगी इस विश्वास ते अथारी दे लेके जाना बहुत जुरूरी है इस तो बेखेर नहीं चलना है जाएदा इस तो बेखेर चलेगा तो साड़ी जिन्दगी दा रास्ता पुल के जीवन बिदाएगा मैं खुदा उते विश्वास रख़दा हां तो मेरा सारा कम उस खुदा दना जोड के में कर दे हम उस खुदा तो अलग होके या अलग करके में कोई काम नहीं करेंगी उस ते मदद मांग के में जिन्दगी बिताना है तो खुदा उते इमार रखता हम तो खुदा दी जो तिन शक्ष है उस दे बारे असी होली होली सोचांगे आज दी यह जो सोच है खुदा ने स्वर्ग अते थर्थी बनाया अंग्रेज बिच बोलेगा कि heaven and earth स्वर्ग अते थर्थी मतलब यह है असी उन्हों समझेगा तो जो आत्मिक चीजा है अते जो material मतलब जो साथन है इन्हां चीजान दनाल बनिया तो आत्मिक एक दुनिया है अते जो चीजान दनाल बनिया होया एक दुनिया भी है बहुत सारे लुकां दिलेई यह दो चीजानों समझना मुश्किल है इसी करके कई लोग कहेगा कि एए दुनिया जो है एए मेटीरियल है वायू मंडल दे विचे बहुत सारे जो छीजां हैं उस सब किसी पदार्थ देनाल बनिया है या पदार्थ बदल बदल के अदल बदल के वो बन जानदा है पर इना सब दे शुरुवात दे विचे खुदा ने एद दुआ चीजान बनाया आत्मिक चीजान भी बनाये अते पदार्थ देनाल बनिया होया चीजान भी बनाये असी उना दे विचे हां पदार्थिक चीजान दे विचे हां सब्सक्राइब किसी ना किसी चीज देनाल बनिया है पर आत्मिक जो संसार है या आत्मिक जो दुनिया है वो सिर्फ आत्माई है आत्मा वोंकी जीवन है तो केवल आत्मा केवल आत्मा दा मतलब है वो पूरण है मेटीरियल है या पदार्थिक है इसका मतलब है वो निर भर है किसी ना किसी ते निर भर है यहकर आत्मिक है जिस तरह उन असी समच्छन दली कह सकते कि जिस तरह खावा चलदा खावा किदर से आंदा किदर जांदा प्रभु कहनदा वो किसे नों जांदा ने कोई पदा नहीं चलता इसी तरह है आत्मा आत्मिक दुनिया वीच रहनवाले भी तो सुर्ष्टी दे परमेश्वर्दी आज्यादी उलंगना करके गिर गे इसी तरह शितान हों मनगे पर भी ओ आत्मा है तो इस पादार्थी चीजानों अपने कभजे वीचे रखंदली कोशिश करदा जो बूरे बने जो पला है परमेश्वर्दी सेवा वीची ही सब कुछ करदा है जो है रिस्टा है क्योंकि परमेश्वर्दी आज्यादे मताभी चले तो यह जो विश्वास है यह सच्चाई है खुदा है हर रोज असे अपने आपको कहना है खुदा है साड़े जिंदी की कई किसम दो परिछानी हो सकता है मुश्किला हो सकता कई समस्या हो सकता है की तू विश्वास करदा है परफियेशू जो पुछया है बहुत सारे लोगान परफियेश करके चंगा करन तू पहला की तू विश्वास करदा है तो ये शमसी पुनान जो पुछया है विश्वास करदा है कि मैं कर सकता है कि मैं मसी आँ है ये विश्वास पर साड़े ते ये सवाल है कि तू विश्वास करदा है कि खुदा है तो जेकर खुदा है कि तेरे जो समस्या है तेरे जो मुश्किल है तेरे जो बीमारी है तेरे जो करजा है कि ए खुदा सही नहीं कर सकते ये खुदा इस ते अपने हत नहीं ला सकता है नहीं कर सक केगा जदों तक मैं इजाजत नहीं दिवाँगा तो जब मैं कहीं देखा कि मैं खुदा उते इमा रPH देखा ये पूरी तरह खुदा दे खावाले विछ च मैं अपने अपनु रख देखा खुदा ते चरनादे विचे मैं अपने अपने सोंब देखा तो इसी करके ये जो शब्द है ये बहुत उमीद फ़ेरिया शब्द भी है अधि इसनों बड़े प्यारदनाला से इस्तमाल करना चाहिए है मैं एक मा रखता है मैं खुदा उते ही मा रखता है मातलब जो कुछ भी होनदा है इनासाब दे विचे खुदा मैंनू देखता है खुदा मैंनू जानता है मेरा हालत खुदा जानता है ते बाईवल दे विचे असी इसी तरह दे बहुत सारे जो मिसाल वेक देखा विशेश करके सी वेक देखान जिस तरह अयूब दी जो जीवन है खुदा वेकता है तो जिदो ना दे जीवन दे विच बहुत सारे तुफान आंदा है बहुत सारे दुख संगट सब कुछ तबाह हो जान दे है खुदानों इंकार करन ले लोग उन्नों प्रेयर ना दिन्दा है पर उन्ने बिश्वास की था खुदा है तो मैंनों समझने आंदे की मेरे नाल ये क्यों होंदा है मैंनों समझने आंदे की मैंनों आँ गरीबी क्यों है या करजा क्यों है या बीमारी क्यों है मैंनों नहीं समझ में आउंदा पर खुदा है तो जेकर खुदा है तो उस दी एक जोजना है उसी दिले मैं जिदो अपने आपनों सौंबेगा उसनों जिदो मैं स्वीकार करेगा ओ फिर मेरे जिंदगी बीच आवेगा ते परमेशर जो कुछ भी करदा है वो पलाई दे बास्ते ही करदा है क्योंकि परमेशर पला है God is good and God whatever He does it is also for good जो कुछ भी खुदा करदा है उससा पलाई है क्योंकि वो पला है अते जो कुछ भी हुंदा है उस दा नतीजा भी पलाई ही होवेगा इनसान ते नजर दे विच ओओ हो सकता है बुरा है इसी करदा में अयूब दी मिसाल दे दिता है जो उदेनल वापरिया है ओओ सब बुरा नजरा हुंदा है पर परमेशर दी अपनी योजना उस दे विच्छों एक वड़ी एक बहुत बड़े पलाई हुदे विच निकाल दा है तो इसी तरह जिदो मसी विश्वास कर दे हां कि परमेशर है खुदा है अपने आपनों उदे हवाले करना हर खालत विच खुदा दे हवाले करना चाहिए मैं खुदा उते इमार रखता हुदा उते मैं विश्वास रखता हुदा इस विश्वास दे विचे जीवना इस विश्वास दे विचे मारना इस साड़ी कोशिश होना चाहिए इस विश्वास दे विचे सारी जिंदगी चलना है इस विश्वास देविच साड़े आख्री दम तक इसे विश्वास देविच खुदा उते विश्वास रखे जो जीवन है तो यह इसी तरह कहां दा मतलब यह है कि एक खत्रा बहुत है क्योंकि जिंदगी विच कई सिखियां वाँ होंदा है कई एक्सपीरियंस अनुभव पावे गात यह खुदा है तो यह क्यों इस तरह होंदा है एक्यों बिमारियां इतना फेंदा पांडमी क्यों होंदा है एक्यों बच्चे अंदेना इस तरह बुराई होंदा है क्यों बच्चे अंदे गर्पबाद दे विचे बच्चे नो मारा जांदा है क्या खुदा नह है वो छुटियां सवालां करके इनसान दे दिमाग नो कुमाउंदा है उस दे विश्वास नो दूर करन तले इसी करके इदोहराना जे रुजी है रुजुलान दे कलमेनो दोहराना है जे दोम्भी सानो कोई मुश्किल है रिसुलान दकल में दोहराओ कई वारी दोहराओ तो ओदेनाल साड़ा प्रभूदेनाल जो है कुदादेनाल साड़ा जो संबन्द है या अपने आपनो असी उस दे हवाले रखतेगा उस दे सुरख्या दे खत्विच सिसोंब देगा वो सानो संबालेगा और ते शितान इनसान उते हमला नहीं कर पाएंगे शितान तदी ही साड़े कोलाओंगे जेकर उसनो थोड़ी सी जगा मिलेगा तो ते विश्वास देविच जे असी अपने आपनो प्रभूदे ले चलांगे कोई मुश्किल नहीं अब असी प्रार्थना करिए प्रफजी आज असी तन्वाद कर देखा क्योंगे तू साड़े ले ये छोटी जेही ये जो लफज है मैं खुदा उते इमान रखता है इस ते रहा ही तू सानो साड़े जिन्दिगी दे उदेश उस दी मकसद असी जो जीवन बिताओं देहां इसी करके है क्योंगी तू है इस तरह संदा लोग कहने दे कि आसी कुछ भी नहीं आसी नहीं हां खुदा है बाकी कुछ भी नहीं खुदा ही है तो इस विश्वास दे विचे चलन ले प्रफजी सानवाशिश दे तेरे वजन सुनन वाले सब लोगाओं दे दे आकर प्यारे प्रफू विश्वास दी दाद जेकर तू देवेगा ताही ओ इनसान दे दिल दे चिपके रहेगा उसे विश्वास देना सब लोगाओं परपूर कर असी ये मंग दे हम अपने प्रफू येश्व मस्विद राहे प्यारे प्रफू सब लोगाओं आश्वाद परदान कर वीमाराओं चंग्याई परदान कर परिशानी वी चंदूर कर दे पूरी खुदरत वाले खुदा बाब ते बेठा ते रूप आख ते आशिस त्वाड़ते होवे त्वार नाल रहें आमेन सार्यानों जैये शुकी